Hi friends, welcome back to my channel study with MSA. तो आज हम जिस स्टोरी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जिसकी समरी आज हम देखने वाले हैं, उसका टाइटल है Living Or Dead, जो लिखा गई जो लिखी गई थी रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा। तो कहानी की शुरुआत करने से पहले हम राइटर के बारे में कुछ डिटेल्स देखें तो जो हमारे राइटर है रविंद्रनाथ टैगोर, उनका जन्म सात मई 1861 में कोलकाता में हुआ था और उनकी डेथ सात अगस्त 1941 में कोलकाता में हुई थी। और उनको बार्ड ऑफ बंगाल और गुरुदेव के पेन नाम से भी जाना जाता है, यानी कि पेन नेम, उनके दो पेन नेम है वो बार्ड ऑफ बंगाल और गुरुदेव। और रविंद्रनाथ टैगोर के कुछ फेमस वर्क्स देखें तो गीतांजलि, और दूसरा फेमस वर्क्स है रविंद्र संगीत, और जो अंत में जो मुख्य है वो है हमारे देश का राष्ट्रगीत जन गण मन, और जो बांग्लादेश का राष्ट्रगीत है वो दो, इन दोनों देशों के राष्ट्रगीत रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखे गए हैं। और रविंद्रनाथ टैगोर को 1913 में नोबेल प्राइज़ भी मिला था। लिटरेचर में उन्नीस सौ लिटरेचर में उन्नीस सौ तेरह में नोबेल प्राइज़ भी प्राप्त हुआ था। तो कहानी की शुरुआत करने से पहले हम कहानी के कैरेक्टर्स देखें तो, तो कहानी का मुख्य पात्र है कादम्बिनी, जो कि इस कहानी का मेन कैरेक्टर है। उसके बाद है सरदार शंकर के, जिनके घर में कादम्बिनी रह रही होती है। और उसके बाद जोगमाया, जो कादम्बिनी की बचपन की फ्रेंड है, और श्रीपति जो है जोगमाया का हस्बैंड है। और अन्य पात्रों में जो चार सर्वेंट है, निताई, गुरुचरण, विधु और बनमाली। तो यहाँ पे जो Living Or Dead शॉर्ट स्टोरी है वो कादम्बिनी नामक एक विधवा महिला के साथ जुड़ी हुई है। कादम्बिनी की फैमिली में कोई भी नहीं है, ना तो उसका कोई हस्बैंड है, ना कोई फैमिली मेम्बर्स, यानी कि उसके फादर के तरफ से या उसके हस्बैंड के घर में कोई भी जीवित नहीं है। एक के बाद एक, एक के बाद एक सबकी मृत्यु हो चुकी है, यानी कि सब मर चुके हैं। और हमारी जो कहानी है उसका सेटिंग है वो रानीहाट नामक एक गांव है, यानी कि ये जो हमारी स्टोरी है वो रानीहाट में रहने वाले एक ज़मींदार के जिनका नाम सरदार शंकर है उनके घर में स्थित है। और जो कादम्बिनी है जो कि इस कहानी का मुख्य पात्र है वो इन्हीं के घर में रहती है। कादम्बिनी का इस दुनिया में कोई नहीं है जिसे वो अपना कह सके, इसलिए वह सरदार शंकर के घर में रहती है। कादम्बिनी को कोई संतान या औलाद नहीं है, इसलिए वो अपने ब्रदर इन लॉ यानी कि जो सरदार शंकर है उनका जो पुत्र है उसे बहुत प्यार करती है। और ये जो बच्चा है उसके जन्म जन्म उसके जन्म से ही उसकी माता अक्सर बीमार रहा करती थी, इसलिए उसका पा उसको पाल पोस कर कादम्बिनी ने ही बड़ा किया था। इस तरह से देखा जाए तो कादम्बिनी उस बच्चे की फॉस्टर मदर थी। यहाँ पे स्टोरी में अचानक एक घटना बनती है, यानी कि सावन के महीने की एक रात को कादम्बिनी जब सो रही होती है तब उसका जो हार्ट होता है वो अचानक काम करना बंद कर देता है, उसके हार्ट की धड़कन रुक जाती है।
इसलिए सब सबको लगता है कि कादम्बिनी जो है अब इस दुनिया में नहीं रही। पर यहाँ जो सरदार शंकर है वो इसका अंतिम संस्कार करना नहीं चाहता, यानी कि सरदार शंकर जो होता है वो कादम्बिनी का अंतिम संस्कार करना नहीं चाहता। इसलिए वो अपने चार नौकरों को बुलाता है और उनको बुलाने के बाद कादम्बिनी की जो डेड बॉडी है उसको श्मशान घाट में ले जाकर उसका अंतिम संस्कार करने का ऑर्डर दे देता है। और यहाँ जो श्मशान घाट है वो गाँव से बहुत दूर स्थित है और उसके ठीक पास में एक छोटी सी झोपड़ी है और एक बरगद का पेड़ है। उसके अलावा आसपास में कुछ भी नहीं है। ऐसा कहा जाता था कि पहले यहाँ पर एक नदी हुआ करती थी जो अभी पूरी तरह से सूख चुकी है और पानी के लिए लोगों ने यहाँ पर एक टैंक बनवाया हुआ है, यानी कि एक टंकी बनवाई हुई है। और यहाँ पे जो हमारे चार नौकर हैं, निताई, गुरुचरण, बिधु और बनमाली, वो कादम्बिनी की डेड बॉडी को लेकर श्मशान घाट जाने के लिए निकल पड़ते हैं। श्मशान घाट पहुँचते पहुँचते उन्हें बहुत देर हो जाती है और रात का समय हो जाता है। ये ये रात सावन की काली रात होती है। चारों तरफ घने बादल छाए हुए हैं और अंतिम संस्कार के लिए जो लकड़ियों की ज़रूरत होती है उसका भी इंतज़ाम नहीं हो पाया है। इसलिए इन चारों में से जो निताई और गुरुचरण होते हैं वो लकड़ियाँ लेने के लिए श्मशान घाट से बाहर जाते हैं और बिधु और बनमाली कादम्बिनी की डेड बॉडी के पास ही बैठे रहते हैं। अंधेरा धीरे धीरे बढ़ता चला जा रहा है और चारों कोर एक सन्ना सन्नाटा सा छा गया है। उन दोनों के पास लाइट की कोई व्यवस्था नहीं है। उनके पास जो माचिस थी वो भी भीग चुकी है। अब इन दोनों को डर लगने लगता है, यानी कि आज चारों तरफ अंधेरा अंधेरा होने की वजह से और उनके पास लाइट की कोई व्यवस्था, कोई सुविधा न होने की वजह से वो दोनों डरने लगते हैं। उनके लिए यहाँ समय व्यतीत करना खूब मुश्किल हो जाता है। पाँच मिनट का समय उन्हें जैसे कि एक घंटे जितना लग रहा था। वहाँ पर मेढक और छोटे जीव जंतु के अलावा कोई भी आवाज़ नहीं सुनाई देती। तभी जो डेड बॉडी थी कादम्बिनी की, वो थोड़ी सी हिलती है। ये देख के बिधु और बनमाली होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा भयभीत हो जाते हैं, खूब बहुत ज़्यादा डर जाते हैं और डर के मारे वो वहाँ से गांव की तरफ भागने लगते हैं। तभी उन्हें रास्ते में निताई और गुरुचरण भी मिलते हैं और जो बिधु और बनमाली होते हैं वो उन दोनों को पूरी बात बताते हैं कि हमारे साथ ऐसा ऐसा हुआ। लेकिन जो निताई और गुरुचरण होते हैं वो उन दोनों की बात पर विश्वास करते नहीं है। इसलिए इस बात की जांच करने के लिए वो चारों फिर से वापस उस श्मशान घाट की तरफ डरते डरते हुए जाते हैं और श्मशान घाट में जाने के बाद वह झोपड़ी में एंटर होते हैं और वहाँ पर देखते हैं तो डेड बॉडी हकीकत में वहाँ पे नहीं थी, यानी कि वहाँ से गायब हो चुकी थी। वो आसपास में देखते हैं लेकिन कहीं पर भी उन्हें डेड बॉडी नज़र नहीं आती। अब वो चारों सोचते हैं कि अगर ये बात हम गांव में बताएंगे तो कोई भी हमारी बात पर भरोसा नहीं करेगा। इसलिए वह डिसाइड करते हैं कि वह सबको बता देंगे कि उन्होंने कादम्बिनी का अंतिम संस्कार कर दिया है और वह ठीक वैसा ही करते हैं, यानी कि सरदार शंकर को जाके बता दे के देते हैं कि हमने श्मशान घाट में ले जाकर कादम्बिनी का अंतिम संस्कार कर दिया है।
और अब अब यहाँ दूसरी तरफ जो कादम्बिनी है वो दरअसल मरी नहीं थी, पर उसके हार्ट ने थोड़ी देर के लिए काम करना बंद कर दिया था, इसलिए सबको लगा कि वो मर चुकी है। पर जब वो होश में आती है तो देखती है कि वह अपने घर में नहीं है। वो आसपास नज़र घुमाती है तो उसे समझ में आता है कि वह श्मशान घाट में थी। वो वहाँ से उस झोपड़ी में से निकल जाती है। सबसे पहले उसे ख्याल आता है कि उसे सरदार शंकर के यानी कि सरदार शंकर के घर वापस जाना चाहिए, लेकिन बाद में वह सोचती है कि उन लोगों ने उसे मरी हुई मान लिया है, तो अगर अगर मैं अब वापस जा गई तो सब मुझे भूत प्रेत या आत्मा समझेंगे। उसके दिमाग में इस तरह के अनेक विचार चल रहे थे। वो रास्ते में चलती हुई जा रही होती है। उसके कपड़े भी बहुत गंदे हो चुके हैं। तभी रास्ते में उसे एक इंसान मिलता है, यानी कि एक व्यक्ति मिलता है। वो कहता है कि बहन, दिखने में तो आप एक अच्छे घर की लगती है, तो रात को इस वक्त पे अकेले कहाँ जा रही हो? चलो मैं आपको आपके घर तक छोड़ देता हूँ। वो अब सरदार शंकर के वहाँ नहीं जा सकती थी और दूसरी तरफ उसका कोई रिलेटिव भी जीवित नहीं है। उसे तभी उसे अपने बचपन की एक फ्रेंड जोग माया याद आती है, इसलिए वह उस व्यक्ति को कहती है कि मुझे श्रीपति के घर पे छोड़ दो। वहाँ पे यहाँ पे जो श्रीपति है, जो श्रीपति वो जोग माया का हस्बैंड है, जो निसिंदपुर नामक एक गांव में रहते हैं। वो जो इंसान जो जो इंसान था वो उसी तरफ जा रहा था, यानी निसिंदपुर की तरफ जा रहा था। तो उसने कादम्बिनी को अपने साथ ले लिया और निसिंदपुर में जाकर छोड़ दिया। अब कादम्बिनी और जोग माया जो है वो दोनों बहुत अच्छी दोस्त थी, पर काफ़ी समय से उन दोनों की मुलाकात नहीं हुई थी। उनके बीच मात्र पत्र व्यवहार से ही बातचीत होती थी और वो दोनों जब मिलते हैं तो दोनों बातें करने लगते हैं और बातों बातों में जोग माया उसे उसके फादर इन लॉ के बारे में पूछ लेती है, तो कादम्बिनी उसे कोई भी उत्तर नहीं देती। तो वो उसको कहती है, यानी कि कादम्बिनी जोग माया को कहती है कि तुम बस मुझे अपने घर में रहने के लिए थोड़ी सी जगह दे दो, मैं एक नौकर, एक सर्वेंट की तरह, एक सर्वेंट की हैसियत से यहाँ पर रहूँगी और तुम्हारा सब काम भी करूँगी। परंतु जोग माया उसे कहती है कि तुम मेरी एक ख़ास दोस्त हो, मैं तुम्हें ऐसे कैसे रख सकती हूँ, तुम मेरे घर में जब तक चाहो अपनी मर्जी से आराम से यहाँ पर रह सकती हो। और जो कादम्बिनी होती है वो जोग माया के कहने पर जो जोग माया के घर में रहने लगती है, पर वो हमेशा थोड़ी चिंता में यानी कि थोड़ी व्यतीत रहती थी। उसका वर्तन व्यवहार और उसका बिहेवियर भी थोड़ा अजीब सा होता है। ये सब देखकर जोग माया को भी थोड़ा अजीब लगता है। ऐसा करते करते यूं ही समय बीतते बीतने लगा। ऐसा करते करते यूं ही समय बीतने लगता है और समय के साथ साथ कादम्बिनी का बिहेवियर भी अजीब होने लगता है और यानी कि और ज़्यादा अजीब होने लगता है। इसलिए एक दिन जोग माया अपने हस्बैंड श्रीपति को रानीपत जाकर सारी हकीकत, सारी मालूमात, सारी जानकारी हासिल करने के लिए कहती है और जो श्रीपति होता है वो रानी हाथ जाने के लिए निकल जाता है और वहाँ जाकर सारी इन्फॉर्मेशन लेकर वापस आता है।
और जब वो वापस आता है तो वह थोड़ा घबराया हुआ लगता है और घर आकर जोग माया को बताता है कि तुमने बहुत बड़ी गलती की है। तुम जिस महिला को इतने दिनों से अपने घर में रखी हुई हो वो हकीकत में तुम्हारी फ्रेंड है ही नहीं। ये सुनने के बाद दोनों दंपति यानी दोनों पति पत्नी के बीच में बहस हो जाती है। इन दोनों की बहस सुनकर, दोनों की आवाज़ सुनकर कादम्बिनी समझ जाती है कि इन दोनों को सारी हकीकत पता चल चुकी है। कादम्बिनी अपने कमरे से बाहर आकर इन दोनों को समझाती है कि मेरा भरोसा करो, मैं अभी जीवित हूँ। इस दुनिया ने मुझे मरी हुई मान लिया है, लेकिन मैं मरी नहीं हूँ। पर उसकी बात पर कोई भी यकीन नहीं करता, इसलिए वह जोग माया का घर छोड़ देती है और सरदार शंकर के घर जाने के लिए निकल जाती है। वो घर में एंटर होती है तो सबसे पहले वो अपने आप को किसी के सामने ज़ाहिर नहीं करती। घर में जब वो एंटर होती है तो सरदार शंकर की जो वाइफ होती है वो अपनी बहन के साथ कार्ड्स खेल रही होती है और घर के बाकी सब नौकर रसोई घर में होते हैं और जो बच्चा होता है वो अपने बेडरूम में सो रहा होता है। तो कादम्बिनी इन सब की नज़र से बचते हुए अपने रूम में चली जाती है। वहाँ पे जो बच्चा होता है उसकी आँख खुल जाती है और वो बच्चा कादम्बिनी के पास पानी माँगता है। कादम्बिनी उसे पानी पिलाती है। पानी पीने के बाद जब वो बच्चा कादम्बिनी से कहता है कि आंटी आपकी तो मौत हो चुकी थी, आप अब वापस आ चु आ गए हैं तो फिर से मुझे छोड़कर मत जाना। कादम्बिनी उस बच्चे से कुछ कुछ कहे उससे पहले ही एक मेड सर्वेंट, एक नौकर उस कमरे में आ जाती है और कादम्बिनी को देखकर उसके हाथ में जो कप होता है वो गिर जाता है और कप के टूटने की आवाज़ सुनकर बाकी सब लोग भी वहाँ इकट्ठा हो जाते हैं। कादम्बिनी को देखकर सब भयभीत हो जाते हैं। तब सरदार शंकर जो होता है वो भी वहाँ पर आ जाता है और कहता है कि सतीश मेरा एक लौता बेटा है। और यहाँ पे जो बच्चा होता है जिसका, जिसको कादम्बिनी ने बड़ा किया था उसका नाम है सतीश। तो सदा शंकर के सरदार शंकर कहता है कि सतीश मेरा एक लोटा एक लौता बेटा है, तुम क्यों इसका पीछा नहीं छोड़ रही हो? और वो उसे वहाँ से चली जाने के लिए कहता है। ये सब कादम्बिनी बर्दाश्त नहीं कर सकती और वो कहती है कि मैं अभी ज़िंदा हूँ, मैं मरी नहीं हूँ, पर उसकी बात पर कोई भी भरोसा नहीं करता। इसलिए वह फिर ज़मीन पर पड़ा हुआ एक पित्तल का एक बर्तन लेकर अपने सर पे दे मारती है और उसे खून निकलने लगता है, पर तब भी कोई उस पर भरोसा नहीं करता। वो रोने लगती है और रोते रोते सबको बताती जाती है। उसके बाद अंत में पास में जो कुआँ होता है उसमें छल कादम्बिनी जो होती है वो उसमें छलांग लगा देती है। सरदार शंकर और बाकी सब लोग उसकी कुएँ में कूदने की आवाज़ सुनते हैं और आखिर में कादम्बिनी की मौत हो जाती है। तो इस तरह से कादम्बिनी अपनी जान देकर, सुसाइड करके, आत्महत्या करके ये साबित करती है, ये प्रूफ देती है लोगों को कि वो जीवित थी।
तो जो हमारी स्टोरी है Living Or Dead, उसका उसका टाइटल Living Or Dead, तो स्टोरी के विषय वस्तु को, स्टोरी की थीम को देखते हुए कहानी का जो टाइटल है बिल्कुल उचित है, क्योंकि पहले कादम्बिनी पर कोई भी भरोसा नहीं करता, पर बाद में कादम्बिनी ने उन सबको भरोसा दिलाने के लिए अपनी जान दे दी। क्योंकि मरने के लिए पहली शर्त यह है कि इसके लिए मरने के लिए इंसान के पहला मरने के लिए पहली शर्त यह है कि इंसान को पहला ज़िंदा होना ज़रूरी है। तो इसलिए कादम्बिनी ज़िंदा होती है और वो लोगों को प्रूफ देने के लिए कि वो ज़िंदा है, इसीलिए वो कुएँ में कूद कर अपनी जान देती है। तो इस तरह से देखा जाए तो कहानी का जो शीर्षक है, जो टाइटल है, वो बिल्कुल ही उचित है। तो ये थी हमारी स्टोरी। तो आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अगली वीडियो आने तक good bye and take care.